नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। इस वक्त की बड़ी खबर Bulandshahr से आ रही है, जहां पर बसपा के नेता जो हाल ही में RLD में शामिल हुए हैं, हाजी युनूस पर जानलेवा हमला हुआ है। उनके काफिले पर भी हमला किया गया है। इसी बीच छह लोग घायल हो गए हैं और साथ ही साथ उनके पैरों में भी गोली लगी है। हमारे पास इसका एक वीडियो है, हम आपको पहले वीडियो प्ले करके दिखा देते हैं कि किस तरह से ये घटना हुई है। आप देख सकते हैं कि हाजी यूसुफ जो है उनके पैरों में गोली लगी है, उन पर जानलेवा हमला हुआ है। साथ ही साथ उनके साथ जो छह लोग और जो शामिल थे उन पर भी जानलेवा हमला किया, उनके पूरे काफिले पर हमला किया गया है। तो ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि किस तरह से गोलीबारी हुई है, उन पर किस तरह से हमला हुआ है, वो घायल हुए हैं, उन्हें साथ ही साथ उन्हें अस्पताल ले जाया जा रहा है। पूरा काफिला वहां पर मौजूद था, उसी बीच जो है अज्ञात लोगों ने उन पर गोलीबारी शुरू कर दी थी। तो इसी पर तमाम जानकारी के लिए मेरे साथ न्यूज रूम में मौजूद है युधिष्ठिर जी। युधिष्ठिर जी, हाजी युनूस पर हमला हुआ है, अचानक से हमला हो जाता है।
देखिए, हाजी युनूस एक दिन पहले ही RLD में शामिल हुए हैं और बसपा के कद्दावर नेता हैं।
जी जी जी
सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये पूर्व ब्लॉक प्रमुख रहे हैं। इसके अलावा हाल ही में ये जब विधानसभा चुनाव में Bulandshahr की एक विधानसभा सीट से चुनाव लड़े थे, हालांकि कुछ कमाल नहीं दिखा पाए, लेकिन इनकी जो पकड़ है वहाँ के आसपास के मुस्लिमों में या आसपास के लोगों में अच्छी खासी पकड़ है।
जी
तो ऐसे में BSP के लिए एक बड़ा झटका था हाजी युनूस का RLD में जाना और उसके बाद अचानक से हमला होना, ये बड़े सवाल उठा रहा है। सवाल इसलिए भी उठा रहा है क्योंकि जब एक दिन पहले ही वो शामिल हुए हैं, उसके बाद अचानक से हमला होना, तो इससे ये जाहिर है कहीं ना कहीं अभी जांच का विषय है। तो ये क्या बसपा के कुछ कार्यकर्ताओं ने हमला किया, ये भी तय नहीं हो पाया। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये एक शादी समारोह से आ रहे थे और पार्टी करके, तो अचानक से काफिला जब गुजरा तो बता रहे हैं कि जो हमलावर थे वो पूरी प्लानिंग के साथ उन्होंने हमला किया है।
पूरा काफिला था वहां।
चालीस राउंड फायरिंग हुई और जो गाड़ी है वो क्षतिग्रस्त हो गई बहुत बुरी तरह से।
जी जी हम दिखा भी रहे थे स्क्रीन पे, हमने वीडियो दिखाया था।
और उनके हाँ हाजी युनूस के जो है पैर में गोली लगी है, छह लोग घायल हैं, अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इसके बाद जब ये हमले की खबर उनके समर्थकों ने सुनी तो वो भड़क उठे, अस्पताल के बाहर प्रदर्शन करना उन्होंने शुरू कर दिया है।
जी
लेकिन आखिर अचानक से ये हमला होना और उत्तर प्रदेश चुनाव नज़दीक है, उससे पहले हमला होना कहीं ना कहीं ये दिखा रहा है कि अभी से ही पार्टियों के अंदर रंजिशें शुरू हो गई है।
जी
जिस तरह से आपने देखा था बंगाल के अंदर चुनाव से पहले हिंसा देखने को मिली थी, अभी ये जांच का विषय है। पुलिस इस पूरे मामले में जुट गई है कि हमला किसने किया है, क्या ये किसी पार्टी की तरफ से किया गया है, क्या बसपा के लोगों ने तो नहीं किया, क्योंकि एक दिन पहले RLD में शामिल हुए, तो ये जांच का विषय है। लेकिन इतना ज़रूर है कि उत्तर प्रदेश में किसी भी पार्टी के नेता के साथ कोई भी हमला होता है या उन पर कोई आ, किसी तरह की स्थिति बिगाड़ने की कोशिश की जाती है लॉ एंड ऑर्डर, तो ज़रूर योगी सरकार इस पर सख्त एक्शन लेती है। और ये उम्मीद की जा रही है कि योगी सरकार इस मामले पर आ, जो है इसकी जांच कराएगी और हमलावरों को, दोषियों को जो है उनको आ, कह सकते हैं उनको सजा दिलवाएगी। तो यहाँ पर स्थिति आप देख रहे हैं, आप बंगाल की तरह बढ़ती जा रही है।
हम्म।
अभी आप देखिए, एक तरफ समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता भी भड़क उठे।
हम्म।
आज एक वीडियो आया जिसमें एक डिप्टी एसपी के साथ चंदौली में समाजवादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं, वो उनके सर को पीट रहे हैं, उनके सर पे।
जी। जी।
सोचो, मतलब एक दूसरे के माथे को पीट रहे हैं, गिरेबान पर हाथ डाल रहे हैं, पुलिस के साथ नोकझोंक कर रहे हैं।
गिरेबान पे हाथ डाल जी, जबकि वो ऑन ड्यूटी है।
क्या यही राजनीतिक, बिल्कुल ये राजनीतिक जो गरिमा है उसको तार तार किया जा रहा है। ये कहीं ना कहीं अगर इस, इस तरह की स्थिति बन रही है तो ये हार की बौखलाहट है, क्योंकि लगातार CM Yogi दौरा कर रहे हैं आसपास के इलाकों का, पीएम मोदी आकर रैली कर रहे हैं, कई सौगातें दे रहे हैं, अमित शाह खुद आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कई राजनीतिक पार्टियों पर इस बात का दबाव है कि बीजेपी ने अभी से ही भौकाल टाइट कर दिया है, लेकिन इनका जो भौकाल है वो फेल हो रहा है। तो ये हिंसा पर उतारू हैं, आगजनी करने पर उतारू हैं, लेकिन जनता समझदार है और यूपी के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर को बिगाड़ने की कोशिश करता है उस पर तगड़ा एक्शन होता है, कार्रवाई होती है। यहाँ तक कि अब तो उनकी जो प्रॉपर्टी है वो भी जब्त की जाती है। कोई भी किसी भी तरह का अपराध है उस पर तुरंत योगी सरकार एक्शन लेती है। तो इस हमले पर भी उम्मीद है कि जल्द ही इसमें दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, क्योंकि पार्ट, नेता किसी पार्टी का हो, अचानक से इस तरह से हमला होना, ये कद्दावर नेता का, भले बीएसपी के हैं, लेकिन इस तरह के हमले की अगर स्थिति बनी है तो ये अभी जांच में सामने आएगा क्या कर, किस, किस वजह से हमला हुआ, क्या इसमें RLD में शामिल होने की वजह है या फिर कोई और वजह, क्योंकि इनके, इनके जो भाई हैं उनका भी एक शव, उनका भी शव मिला था घर पे, तो हाजी अलीम इनके भाई थे, उनका शव मिला था, और इनके जो पिता थे वो भी एक बड़े नेता थे।
वो भी इतने कद्दावर नहीं। जी। सब मिला था जी।
तो इनका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो राजनीति से अच्छा है, मजबूत है, और अचानक से इस तरह का हमला होना ये बता रहा है कि एक साजिश थी।
जी, जिस तरह से आपने बोला है चुनावों से पहले ही हिंसा हो जाती, चाहे हम बंगाल का इसमें उदाहरण ले लें, ऐसे ही यूपी में भी है, पंचायत चुनाव हो रहे थे उससे पहले ही हिंसा भड़का दी गई थी, काफ़ी जो है वहाँ पर भी गोलीबारी हुई थी, डंडेबाजी हुई थी। तो क्या ये एक तरह का आ, कह सकते हैं कि रणनीति तैयार की जाती है इस तरह की कि हाँ पहले आप इस तरह की हिंसा कीजिए तो इस तरह से देश मतलब लोगों को जो है परेशान कीजिए?
देखिए, ये सब माहौल बिगाड़ने की कोशिश होती है। चुनाव से पहले ये दिखाने की कोशिश होती है, जो विपक्ष के नेता हैं या फिर और पार्टी के नेता हैं या दूसरों पर हमला करते हैं, ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि यहाँ की सरकार लॉ एंड ऑर्डर पर फेल है, और ये दिखाते हैं कि जब हम बवाल करेंगे तो इसका उल्टा संदेश जाएगा। लेकिन अब जनता समझदार, वो जानती है कि ये जो बवाल खड़ा कर रहे हैं किसकी वजह से कर रहे हैं और क्यों इस तरह के हमले हो रहे हैं। तो जनता अब समझदार हो चुकी है, सब जानती है। इसीलिए जो विपक्ष इस तरह की हरकतें कर रहा है उसको हर चुनाव में कह सकते हैं झटका खाना पड़ रहा है, हर चुनाव में जो है पटकनी खानी पड़ रही है। कांग्रेस पार्टी का देखिएगा, इन्होंने लोकसभा चुनाव के दौरान कैसा माहौल बनाने की कोशिश की, उसके अलावा हाथरस कांड पर किस तरह से कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने किया, इसके अलावा लखीमपुर मामले पर किस तरह से तमाम विपक्षी दलों ने किया, और कुछ दिनों बाद देखा तो ये चुनावी माहौल में रख गए। तो ये चुनाव से पहले पूरा इनका प्रोपेगेंडा लॉन्च होता है, उसके तहत सारा कुछ होता है।
अब हाजी युनूस पर हमला हुआ तो इसमें भी कुछ ना कुछ झोल जरूर है। क्या इन्हीं के कुछ लोग थे उसमें शामिल या फिर किसी और के लोग थे जिन्होंने हमला किया, ये देखने वाली बात होगी।
हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि हाजी युनूस एक दिन पहले ही जो है RLD में शामिल हुए थे और उसके अगले दिन जो है इतना बड़ा कांड हो जाता है, उन पे गोलीबारी चला दी जाती है, उनको मारने की कोशिश की जाती है। किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, ये एक मैंने आपको बताया, ये कहीं ना कहीं एक साजिश है। जिस तरह से हमलावर आए हैं सुनियोजित तरीके से प्लानिंग के तहत उन्होंने ताबड़तोड़ गोलियां बरसाई हैं, तो ये पूरी एक प्लानिंग थी। और अगर RLD में शामिल हुए हैं, हालांकि जिसका जहां मन करेगा वहां जाएगा, लेकिन अगर इस जांच में ये आता है कि बीएसपी के नेता कुछ शामिल हैं या फिर कोई किसी और पार्टी से बात चल रही उसकी उसके लोग जो है इसमें शामिल हैं, तो ये भी बात देखने वाली होगी। लेकिन इतना ज़रूर है कि ये जहाँ से आते हैं इनका बहुत बड़ा रसूख है उस एरिया में, अच्छी खासी पैठ है, तो इसकी बौखलाहट में हो सकता है किसी भी पार्टी के नेता ने उन पर हमला कराया हो। ये जांच का विषय है और उम्मीद है कि जल्द ही दूध का दूध पानी का पानी हो जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया युधिष्ठिर जी इन तमाम जानकारी के लिए। तो देखा आपने, चुनाव आने वाले हैं और उससे पहले ही हिंसा भड़कनी भी शुरू हो गई है। लोग जो है, जो विधायक जो है अलग अलग पार्टियों में शामिल होने होने जा रहे हैं, उन पर भी ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू हो गई है। इसी पर जो है सुरक्षा एजेंसियों पर भी बड़ा सवाल उठता है और अब देखना ये होगा कि योगी सरकार का अगला बड़ा एक्शन क्या होने वाला है। आप देखते रहिए कैपिटल टीवी, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।